तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने Samsung गैलेक्सी में आठ तरीके से Screenshot ले पाएंगे, या फिर बोल सकते हैं आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने Samsung गैलेक्सी में आठ वे से Screenshot ले पाएंगे। दोस्तों ये जो मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा या बोल सकते हैं जो तरीके बताने वाला हूं, ये पूरी पूरी तरीके से Samsung के ऑफिशियल है, कोई भी थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं रहेगी आपको। इसको यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत मजा आने वाला है। अगर आपको Screenshot लेने की बार बार ज़रूरत पड़ती है तो डेफिनेटली ये वीडियो पूरी आपके लिए दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ आठ प्रोसेस या बोल सकते हैं आठ वे बताने वाला हूँ जिससे आप अपने Samsung गैलेक्सी में Screenshot ले सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका जो कि है, अगर आप power volume cut sorry volume down key plus power key को एक बार दबाएंगे तो आप यहाँ पर Screenshot ले पाएंगे। आपने देखा होगा कितनी क्विकली यहाँ पर Screenshot आ जाता है। बट कभी कभार क्या होता है, जब आप Screenshot लेने लगते हैं तो पहले कभी वॉल्यूम की दब जाता है और बीच में वॉल्यूम की का एरर भी आ जाता है। तो ये सबके साथ अधिकतर होता ही है और कभी कभार तो वॉल्यूम की से होता ही नहीं है। तो सबसे पहला जो प्रोसीजर है ये रहा। उसके बाद दोस्तों मैं सेकंड जो बताने वाला हूँ वो है One ui 3.1 आने के बाद वहाँ पर आपको एच पैनल का ऑप्शन मिल गया है। एच पैनल के अंदर भी आप Screenshot ले सकते हैं। कैसे? तो मैं यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे ले जा रहा हूँ। सेटिंग पे ले जाने के बाद आपको जाना है डिस्प्ले में। डिस्प्ले में ले जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर एच पैनल में। एच पैनल में जाने के बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर पहले तो आपको टास्क मैनेजर वाला जो ऑप्शन है उसको इनेबल करना है। ये टास्क वाला जो दिख रहा है ये प्री इंस्टॉल रहता है एच पैनल के अंदर, आपको कोई इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद जब आप यहाँ से इसको ड्रॉप करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर Screenshot का ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और आप इसका Screenshot कहीं भी ले सकते हैं, कहीं भी ईजिली, बहुत ही अच्छे से आप इसको यहाँ पर स्वैप करेंगे। स्वैप करने के बाद आप यहाँ से Screenshot पर क्लिक करेंगे तो Screenshot यहाँ पर ईजिली आ जाएगा। तो सेकंड जो तरीका था वो ये था। उसके बाद जो तीसरा बताने वाला हूँ वो भी एच पैनल के अंदर ही है। यहाँ पर अब मैं आपको तीसरी वे बताने वाला हूँ। यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसके लिए वापस सेटिंग पे जाना है, डिस्प्ले पे जाना है, यहाँ जाना है आपको वापस एच पैनल में। यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिया गया है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ही रहता है, वो है स्मार्ट सेलेक्ट करके। आपको पता होगा स्मार्ट सेलेक्ट, आपको इसको इनेबल कर लेना है, बैक आ जाना है। आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको Screenshot लेने के लिए बहुत सारे फॉर्मेट दिए गए। आप चाहें रेक्टेंगल वे में आपको कितना सा एरिया चाहिए, आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा रेक्टेंगल ऑप्शन दिख जाएगा। आपको यहाँ पर जिस एरिया को Screenshot करना है, लाइक मुझे यहाँ पर इसको Screenshot करना है, इस पर क्लिक करेंगे तो उतने का उतना Screenshot आ जाएगा। अगर आपको सेव करना है तो ठीक है, एडिट करना है तो ठीक है, अगर एडिट करना हो डायरेक्ट आप इसको शेयर भी कर सकते हैं विदाउट डाउनलोडिंग करे। तो यहाँ पर आप दो चार तरीके से Screenshot ले सकते हैं, लाइक रेक्टेंगल में, ओवल में, एनिमेशन में और पिन में। ये आपको यहाँ से भी Screenshot लेने का ऑप्शन मिल जाएगा। तीसरा तरीका आपका ये हो गया। चौथा तरीका दोस्तों वही है प्लाम सेंसर, जो कि आपको सबको पता ही होगा। आप यहाँ से यूज स्वैप करेंगे तो Screenshot ले सकते हैं, बट ये तो बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है मुझे, मेरे से तो होता ही नहीं है, पता नहीं कैसे होता है, बड़ी मुश्किल से ये स्वैप करेंगे तो आप यहाँ पर Screenshot यूँ करके लेता है, पर मुझसे तो कभी बहुत ही मुश्किल से लेता, बहुत ही मुश्किल से। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको वापस यहीं सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ जाना है आपको एडवांस फीचर में। एडवांस फीचर में जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा में जाना है, आपको जाना है मोशन एंड गेजर्स में। मोशन एंड गेजर्स में जाने के बाद आपको नीचे मिलेगा प्लॉम प्लाम स्वाइप टू कैप्चर, आपको दिख रहा होगा, आपको इसको इनेबल कर लेना है। जो चौथा तरीका है वो प्लाम सेंसर का है, आपको इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद इसको Screenshot कैसे लेते हैं उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको इसके लिए करना क्या है, Screenshot लेने के लिए आपको अपने जो फिंगर, अपना जो हैंड है वो आपको ऊपर की तरफ से कैमरे के पास से यूँ सेंसर से यूँ घुमाएंगे राइट या लेफ्ट, वो Screenshot डिटेक्ट कर लेता है, बट बहुत ही मुश्किल से लेता है। ये देखिए हो चुका है, आपको यूँ करके यूँ स्वैप करना है और ये हो गया। आपको थोड़ी देर दबा के स्वैप करेंगे तो हो गया है। ये चौथा तरीका ये हो गया। ये तो मुझे सबसे बेकार लगता है दोस्तों, चौथा जो Screenshot का तरीका है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको इसमें सबसे अच्छा Screenshot का तरीका कौन सा लगा। चार स्टेप की हो गए दोस्तों। उसके बाद जो पांचवा बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ जाना है वापस सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है इंटरेक्शन एंड डेक्स्ट्री वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाना है आपको असिस्टेंट मेन्यू पे। यहाँ आपको असिस्टेंट मेन्यू में जाना है। असिस्टेंट मेन्यू में जाना है आपको सिलेक्ट असिस्टेंट आइटम में, मेन्यू आइटम पे। यहाँ पर आपको सबको यहाँ पर माइनस कर देना है, सिर्फ Screenshot को यहाँ पर रख लेना है। तो जितने भी आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे आपको सबको यहाँ से उसको माइनस करके हटा देना है। ये सबको हटा दिया आपने। उसके बाद यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद यहाँ ऐप्स भी जो दिख रही होंगी, आप चाहें तो ऐप्स को भी यहाँ से पूरी तरह से हटा दीजिए। यहाँ हटाने के बाद आपको इसको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद जब आप बाहर आएंगे तो आप देखेंगे आपको यहीं कहीं इसका मेन्यू मिल जाएगा। और ये देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पर सिंपली आप इसको क्लिक करेंगे और सिंपल Screenshot हो जाएगा। आप इसको कहीं भी स्वैप कर सकते हैं, ये आपको यहाँ दिख जाएगा। सिंपली आपको दिख रहा होगा यहाँ पर हल्का सा दिख रहा है लाइट में। अभी देखो आपके सामने Screenshot लूँगा तो आपको दिखेगा। ये मैंने Screenshot पे क्लिक करा तो यहाँ पर आप Screenshot ले पाएंगे। तो बहुत ही ईजी मेथड है, सिंपली आपको यूँ टच करना है और वो Screenshot कैप्चर कर लेगा। तो ये भी मुझे बहुत ही बेस्ट लगा दोस्तों। पांचवा तरीका ये हो गया दोस्तों। उसके बाद मैं सिक्स जो बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का है दोस्तों। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, अगर आप गूगल असिस्टेंट यूज़ करते हैं तो गूगल असिस्टेंट के थ्रू भी ले सकते हैं। कैसे दोस्तों, जो सिक्स मेथड है वो सबके मोबाइल में होता है, आपको बस कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। उसके लिए देखो करना क्या है, hey Google take a screenshot,
Okay, taking a screenshot.
और आप देखेंगे दोस्तों यहाँ Screenshot आ चुका है। आप कोई सी भी स्क्रीन पे हो डायरेक्टली आप Screenshot यहाँ पर ले सकते हैं गूगल के थ्रू। सिंपली आपको बोलना क्या है, hey Google, hey Google take a screenshot.
Okay, taking a screenshot.
आप देखेंगे Screenshot आ गया। अगर आपको नहीं पता गूगल असिस्टेंट को कैसे उसको यूज़ करते हैं तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप उसको इनेबल कर लीजिएगा। आप उसके थ्रू भी यहाँ पर Screenshot ले सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा मेथड है। उस दोस्तों जो सेवन बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, एक Samsung की खुद की ऐप आपको डाउनलोड करनी होगी। ये आपको मिल जाएगी गैलेक्सी स्टोर पे या आपके प्ले स्टोर पे, दोनों जगह अवेलेबल है। आपको ऊपर सर्च कर लेना है वन हैंड ऑपरेशन, इस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। ये गूगल गुड लक की तरफ से ऐप है और एक मॉड्यूल है उसके अंदर का। अगर आपको नहीं पता है इसको कैसे यूज़ करते हैं पूरी तरीके से, उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है डेडिकेट, मैं आपको लिंक दे दूंगा आई बटन पे, आप वहाँ पर उसको डाउनलोड करके, सॉरी आप उस वीडियो को देख के आप पूरा इसको यूज़ करना सीख जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको कर लेना है इसको ओपन।
ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेविगेशन पे आप अपने हिसाब से शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हैं और जिस नेविगेशन पे आपने जो शॉर्टकट्स लगाया है उसके साथ वहाँ पर आप ScreenShot को भी ऐड कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर राइट हैंड पे लगा रखा है कि अगर मैं राइट हैंड की फिंगर राइट हैंड की तरफ से ऊपर की तरफ स्वैप करूँगा तो वो ScreenShot डिटेक्ट कर लेगा। तो लाइक मैंने यहाँ पर गया, राइट हैंड पे मैंने ऊपर की तरफ स्वैप करा, आप देखेंगे यहाँ पर बहुत ही ईजिली सबसे अच्छा जो ScreenShot का मैटर लगता है मुझे यही वाला। सिंपल ही आपको ऊपर की तरफ ड्रैग करना है और ScreenShot आ जाएगा। आप कहीं भी सेट कर सकते हैं, राइट हैंड, लेफ्ट हैंड या जहाँ भी आपको सेट करना है अपनी तरफ से उसको सेट कर सकते हैं। आपको करना क्या है, यहाँ पर आ गए, यहाँ पर आपको जिस पे भी सेट करना है, लाइक मुझे अब मान लीजिए बैक की पे सेट करना है, मैंने यहाँ पर आया, यहाँ ऊपर की तरफ आया, यहाँ पर आपको ScreenShot का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ देखना है। अब देख रहे हैं कि अब मैं एरो इस मतलब इस तरफ की तरफ फिंगर स्वाइप करूँगा तो ये ScreenShot आ जाएगा। कैसे, अब मैं यहाँ पर यूँ स्वाइप करूँगा, आप देखेंगे ScreenShot क्लिक हो गया है। तो ये भी बहुत ही शानदार मेथड है दोस्तों। अब उसके बाद मैं बताने वाला हूँ एट्थ मेथड जो कि इसी ऐप के अंदर है, वन हैंड ऐप के अंदर। वापस मैं आपको यहाँ पर ले जा रहा हूँ। यहाँ पर ले जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर ले जाने के बाद दोस्तों मैं अब यहाँ पर आपको देखे रहा हूँ लेफ्ट हैंड पे, और आप देखेंगे मैंने यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप पे डायगोनल डाउन पे एक क्विक टूल का ऑप्शन ऐड करा हुआ है। अब इस क्विक टूल से होगा क्या, आपको इसके अंदर भी एक ScreenShot का ऑप्शन मिल जाता है। कैसे, आप देख रहे हैं मैंने यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करूँगा, ये मैंने स्वाइप करा, ये क्विक टूल खुल गया, यहाँ पर आपको ScreenShot का ऑप्शन दिया गया है। तो आप इसके थ्रू भी ScreenShot ले सकते हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। मुझे सबसे अच्छा मेथड लगा वन हैंड ऑपरेशन की तरफ से, जो कि डायगोनल अप डाउन पे मैंने लगा के रखा था दोस्तों। आप देख रहे हैं एट्थ फीचर भी मैंने बता दिया। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं इसमें से आपको सबसे बेस्ट ScreenShot का फीचर कौन सा लगा। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आप मेरी वीडियो दोबारा भी देख रहे हैं दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।